बच्चा बोलता नहीं है, उसकी स्पीच नहीं है, कोई बात नहीं। इसके जो दादा थे वो चार साल में बोले थे, उसकी नानी नानी तो पाँच साल में बोली थी उसकी। तो ये जेनेटिक होता है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, आराम से बोल जाएगा, पाँच साल के बाद ही बोलेगा, मुझे तो लगता है। ऐसा आपने अक्सर सुना होगा उन लोगों से जो स्पीच के बारे में नहीं जानते हैं कि स्पीच अगर डिले है तो वो किस वजह से है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube channel autism and mom पर। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि मेरे दो बच्चे हैं, सात्विक और श्लोक। सात्विक पाँच साल का है और उसे autism है और उसकी थेरेपी मैं घर पर ही कर रही हूँ। और मैंने आज का जो टॉपिक है वो है स्पीच पर, और उसकी speechTherapy भी मैंने घर पर ही की है। छः महीने मैंने उसको स्पीच थेरेपिस्ट के पास दी है, उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है, तो वहीं से सीख करके मैंने भी आ, उसकी थेरेपी स्टार्ट की घर पर ही। तो अब तो वो बोलने लग गया है, अपनी बात बताने लग गया है, क्वेश्चनिंग करने लग गया है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका बच्चा भी अच्छे से क्वेश्चनिंग करने लग जाए, इवन सबसे पहले बात करने लग जाए, तो ये वीडियो आप शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आ, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अगर बच्चे की आवाज़ नहीं है, सबसे पहले तो आवाज़ होनी ज़रूरी है ना स्पीच के लिए। क्या होती है, सबसे पहले आवाज़ होनी चाहिए। यहाँ से जब आवाज़ ही नहीं निकल नहीं निकल रही है तो फिर हम कैसे सिखाएंगे बच्चे को, लैंग्वेज कैसे सिखाएंगे, क्वेश्चन पूछना कैसे सिखाएंगे, क्वेश्चन का आंसर करना कैसे सिखाएंगे, नहीं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि बच्चे की आवाज़ कैसे निकालनी है तो उसके बारे में जानेंगे स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे कि हियरिंग टेस्ट कराएंगे। सबसे पहले ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या आपका बच्चा सुन सकता है या नहीं। तो किसी भी डॉक्टर के पास जा कर के आप सबसे पहले आप हियरिंग टेस्ट करवाइए और उसके बाद आ, आगे की थेरेपी स्टार्ट करेंगे। थेरेपी में सबसे पहले क्या करेंगे, अगर आप speechTherapy स्टार्ट करने जा रहे हैं तो सबसे पहले बच्चे को इमिटेशन आना चाहिए। इमिटेशन इतना ज़्यादा ज़रूरी है, इतना ज़्यादा ज़रूरी है, हर चीज़ में इमिटेशन, हर चीज़ सीखने के लिए इमिटेशन सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इमिटेशन यानी कि कॉपी करना, बच्चे को कॉपी करना सिखाओ। पहले जेस्चर कॉपी करना सिखाओ। आप हाथ ऊपर कर रहे हैं तो बच्चा हाथ ऊपर करे, हाथ आगे कर रहे हैं तो बच्चा हाथ आगे करे, पीछे कर रहे हैं तो बच्चा हाथ पीछे करे। ये होता है जेस्चर इमिटेशन, कि आप आपके जो जेस्चर है वो कॉपी कर रहा है बच्चा। जब आपका बच्चा जेस्चर कॉपी करने लग जाए तो वो वर्बल पर आएगा। तो वर्बल आने से पहले उसकी speechTherapy होगी, ठीक है। पहला स्टेप तो क्या है, हियरिंग टेस्ट कराना है। दूसरा आपको इमिटेशन सिखाना है। तीसरा आपको करनी है उसकी वर्बल वाली एक्सरसाइज।
वर्बल वाली एक्सरसाइज कैसे की जाती है उसको तो मैं बताऊंगी सबसे लास्ट में, जब मेरे बेटे सात्विक के साथ, जब मेरा बेटा सात्विक आ जाएगा इस वीडियो में, तब मैं आपको बताऊंगी कि उसमें कौन-कौन सी एक्सरसाइज आप करा सकते हैं। तो अभी तो मैं आपको स्टेप्स बता रही हूँ, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहले हियरिंग टेस्ट कराना है, दूसरा इमिटेशन कराना है और फिर आपको speechTherapy करानी है, ठीक है जी। तो सबसे पहले आपको करानी पड़ेगी टंग की एक्सरसाइज। टंग की एक्सरसाइज कभी-कभी क्या होता है कि बच्चों की जो टंग है ये नीचे ये जुड़ी हुई रहती है, तो इस वजह से बच्चे नहीं बोल पाते हैं। तो ये भी आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं, तो कहीं ये जुड़ी हुई तो नहीं है, बाकी स्टक रहती है तो इस वजह से भी नहीं बोल पाते हैं बच्चे। तो सबसे पहले आपको tongueExercise करानी पड़ती है। तो tongueExercise में आप लोग क्या-क्या करेंगे, आ, सबसे पहले मतलब आपको थोड़ी देर तक बाहर रोके रखना है और कराना है ऐसे, जितनी देर भी आपका बच्चा रुकना चाहे, फिर अंदर ऐसे ही जितने भी टाइम आप करा सकें, फाइव टाइम्स या सेवन टाइम्स या टेन टाइम्स, जितने भी टाइम्स आप करा सकें, ठीक है जी। बस आपको यही कुछ यही टंग की एक्सरसाइज करानी है और जोर देना है थोड़ा सा। आपको आपका हाथ क्लीन होना चाहिए, बच्चे की पकड़ के, जीभ पकड़ के बाहर को खींचनी है ताकि उसे पता चले कि बाहर को खींचना है। वैसे अगर उसे इमिटेशन आप सिखा चुके हैं तो वो आपको कॉपी ज़रूर करेगा, ठीक है। और फिर साइड में, साइड में टंग को ले जाना है। अगर आपका बच्चा नहीं ले जा रहा है तो आप यहाँ पर आ, कुछ लगा सकते हैं उसका फेवरेट कुछ भी, आ, जैसे आ, हनी, हनी के लिए बोला जाता है, मेरे थेरेपिस्ट ने यही बोला था कि आप हनी लगा दीजिए। अक्सर मैंने सुना भी यही है कि हनी लगा दीजिए, हनी मीठा होता है, बच्चों को अच्छा लगता है। अगर हनी नहीं पसंद है तो आप जो आपके बच्चे को पसंद है वो लगा के देखिए, जैम हो चाहे कुछ भी हो, ठीक है। ऐसे ही, ऐसे ये तो साइड के लिए हो गया। अब ऐसे ही ऊपर नीचे और ऐसे ही नीचे, क्योंकि जो ये टंग की एक्सरसाइज होती है इसी से हमारे व्यंजन निकलते हैं। व्यंजन यानी कि क ख ग घ जो निकल रहे हैं ना, जो, जो उसमें इसमें जो आ, ल है, र है, व है, ये टंग के मूवमेंट से ही हमारे बाहर निकलते हैं। जैसे अगर आप ल बोलना चाहें तो आप बच्चे को सिखा सकते हैं, अगर बच्चे का ल नहीं निकल रहा है तो आप बोल सकते हैं कि बच्चे को यहाँ पर लेके आओ टंग, ल, ल, ऐसे निकाल सकते हैं। तो टंग की एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रॉ नहीं निकल रहा है तो रॉ अंदर ले जाके र र र, तो ऐसे आप निकाल सकते हैं अपने बच्चों की, ठीक है, आवाज़। इसके अलावा और क्या करा सकते हैं कि आपकी एक्सरसाइजें रहेंगी जो मैं आपको दिखाऊंगी सात्विक के साथ। सात्विक के साथ जो मैं एक्सरसाइज दिखाऊंगी उसके बाद क्या होगा कि बच्चे की आवाज़ आएगी और आवाज़ के बाद ही आपको अगला स्टेप करना है, यानी कि वोकेबलरी पे जाना है और उसके बाद लैंग्वेज पे जाना है, तब आपकी बच्चा अच्छे से कम्युनिकेट कर सकता है। तो फिर आ, चलते हैं इस एक्सरसाइज के लिए मेरे बेटे सात्विक के पास। थेरेपी स्टार्ट करने से पहले, अपने बच्चों को लाने से पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूँगी कि मैं क्या-क्या चीज़ लेके आई हूँ, क्योंकि अगर मैंने ये बच्चों के सामने रख लिया तो मुझे वो दिखाने नहीं देंगे, झपटने लगेंगे। तो फिर सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि मैं क्या-क्या मैं लेके आई हूँ। ये देखिए, ये है पूरा सामान। अब इसमें क्या-क्या है, ये मैं दो बलून लेके आई हूँ फुलाने के लिए। ये आ, जानते हैं आप, ये जो थर्मस होती है, बच्चों की बॉटल होती है स्कूल वाली, उसका ढक्कन और उसका पाइप है। ये सीटी है और ये ग्लास है। और ये मैंने बनाया है, ये ग्लास के अंदर मैंने कुछ थर्माकोल डाल दिए हैं। आ, मतलब थर्माकोल किसी आ, सामान शिफ्ट कर रहे थे तो आ, किसी में लगा हुआ था, तो मैंने उसमें से कुछ थर्माकोल निकाल के ऊपर से अखबार लगा दिया है और एक स्ट्रॉ, जो ये फ्रूटी वाला स्ट्रॉ आता है, वो उसे अंदर डाल दिया है, ठीक है। तो ये चीज़ें इस्तेमाल होंगी हमारी speechTherapy के लिए। अब इसे इस्तेमाल कैसे करना है तो उसके लिए लेके चलते हैं सात्विक के पास।
हाय, मैं श्लोक हूँ।
हाँ हाँ, तो दोस्तों मैं लेके आ गई हूँ श्लोक को और सात्विक को। ये लोग अभी अभी सो के उठे हुए हैं, तो थेरेपी पता नहीं करेंगे नहीं करेंगे, मेरे ख्याल से करेंगे। तो चीज़ें तो मैंने आपको दिखा दी थी कि क्या क्या यूज़ होना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ये दिखाऊंगी, सॉरी ये सबसे लास्ट। आप आ, सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि आपका जो बच्चा है वो फूंक मार पाता है या नहीं, क्योंकि जो आ, सात्विक है, सात्विक फूंक नहीं मार पाता था। जब मैं इससे कहती थी कि फूंक मारो तो ये नहीं कर पाता था। ये क्या करता था, तो इसकी आवाज़ कैसे निकलती, आवाज़ तो थी ही नहीं। तो मैं इसकी ये थेरेपी कराती थी तो ये नहीं कर पाता था। तो मैंने दिमाग लगाया है कि ये फूंक कैसे मारे। तब मैंने देखा कि जो हमारा जो फूंक है तो दांतों के बीच में गैप होना चाहिए। ये दांत मिला देता था या फिर होंठ मिला देगा, कुछ तो कर देता था, लेकिन नहीं कर पाता था, फूंक नहीं मार पाता था। तो इसलिए मैं लेके आई ये।
इससे मैंने करवाया फूक मारना, क्योंकि ये आ, वो है पाइप है ना, वाटर बॉटल वाला, तो अगर इससे अगर फूक मरवाएंगे तो ये आराम से हो जाएगा, आ, क्योंकि ये सख्त है थोड़ा सा, तो ये दबा नहीं पाते हैं। अगर पाइप से कराओगे जो स्ट्रॉ होते हैं तो वो तो दबा देगा, दांत से दबा देगा और फिर ना सक कर पाएगा ना फूक मार पाएगा। ये बहुत आसान सी चीज़ है। अगर इससे नहीं कर पा रहा है, इससे ज़्यादा टाइट हो जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा कुछ होता है जिससे थोड़ा टाइट लगता है, तो स्टार्टिंग आप इससे करवाइए, क्योंकि ये भी बहुत टाइट है। फू करो, फू करो, करो, हाँ, गॉड फू करो, हम्म, तो इस तरीके से आप फू करवा सकते हैं। हैं अगर आ, अगर आप आपका बच, आप आप क्या कर सकते हैं कि दांतों के बीच में फंसाएंगे सबसे पहले, ऐसे आराम से फू हो जाएगा, आराम से फू हो जाएगा। आप ये कर सकते हैं। दूसरा, आओ बाबू आ जाओ, ये है, फू करने में इंटरेस्टेड नहीं है तो इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। ये तो मैंने थर्माकोल लिया है, कोकोनट नहीं है बाबू, थर्माकोल है। हाँ, तो आप थर्माकोल ले सकते हैं और यहाँ से अगर फूक मारेंगे तो बाज़ार में गेम आते हैं, मैंने देखा है, अं, अंदर को नहीं करना है, बाहर को करना है, फू करो, हाँ ऐसे। तो इससे क्या होगा, ये मैंने बाज़ार में देखे थे गेम, तो मैंने ख़रीदने के बजाय, महंगा था काफ़ी, ढाई सौ ऐसे का था, तो मैंने घर पर ही बना दिया था इसी तरीके से। आप भी करो, फू करो, हाँ। तो ये मैंने ऊपर से अखबार लगा दिया ताकि अगर फूंक मारोगे तो ये बाहर ना निकल पाए। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि देखेगा तो बच्चा कि हो क्या रहा है देखेगा। इसमें आप अलग-अलग कलर के भी डाल सकते हैं, अलग-अलग कलर की थर्माकोल आते हैं वो भी डाल सकते हैं। ठीक हो गया, एक तो ये गेम हो गया। और तीसरा क्या हो गया, ये सब मैं बता रही हूँ आपको, वोकल कॉर्ड अगर खुली नहीं हुई है, आपकी आवाज़ नहीं है, तो उससे कैसे कर सकते हैं। सीटी, सीटी बजाओ, <laughs> आ कर, आ, आ करो, पहले आ करो, अब फू करो, हाँ हाँ फू करो, जोर से जोर से, आ करो, हाँ ऐसे। तो इस तरीके से आप सीटी बजवा सकते हैं। और लास्ट में आता है बलून। बलून बहुत ज़्यादा टाइट होता है, इसे फुलाने में बहुत टाइम लगता है। अगर आपका बच्चा बलून नहीं फुला पा रहा है तो आप ज़बरदस्ती मत कीजिएगा, सिर्फ इतना ही कर ले, वो इतना ही कर ले, वो काफ़ी है। फू करो, आ करो, आ करो, हम्म करो करो, फू करो बलून, करो फुलाओ बलून, फुलाओ बलून, फू करो। और अगर ऐसे नहीं कर पा रहा है तो एक और तरीका है, अब फू करो। अभी थोड़ी थोड़ी सी हवा फेंकेगा तो थोड़ा सा फूकेगा, ऐसे नहीं बाबू, थोड़ी सी हवा फेंकेंगे तो थोड़ा सा फूकेगा, क्योंकि बलून जो है बहुत टाइट है ये बलून, तो इसमें आप हल्के वाले ला सकते हैं जो तुरंत फूल जाते हैं, तो इससे वोकल कॉर्ड खुलती है। ठीक है, ये है एक्सरसाइज आपकी जो जिससे बच्चे जो हैं वो बच्चों की आवाज़ निकलेगी। अगला है, ये गिलास लेके आई हूँ, इससे बच्चे इसमें गूंजती है आवाज़, जितना बड़ा गिलास होगा उतनी आवाज़ गूंजेगी, तो इससे आप बोल सकते हैं
पापा।
बोलो।
पापा।
हाँ, तो ये अच्छा लगता है, साउंड गूंजती है तो ये बच्चों को अच्छा लगता है, एक वाइब्रेशन सी भी आती है इसमें, तो बच्चों को अच्छा लगता है। तो ये सारी एक्सरसाइज आप अगर रेगुलर कराएंगे, मैंने ये एक साल कराई है एक्सरसाइज, तब जाके इसकी आवाज़ खुली है। आ, तो अब अगर आप बच्चों की, अपने बच्चे की आवाज़ खोलना चाहते हैं तो ये सारी एक्सरसाइज कराइए और आपके बच्चे की आवाज़ ज़रूर खुलेगी। और फिर खुलने के बाद आपको क्या करना है, आपको वोकेबलरी सिखानी है। ठीक है, तो आपको स्टेप्स तो पता चल गए ना। सबसे पहले आपको हियरिंग टेस्ट कराना है, फिर आपको इमिटेशन सिखाना है, फिर ये वाली एक्सरसाइज करानी है जो अभी मैंने आपको बताई, ये एक्सरसाइज करानी है, फिर आपको वोकेबलरी करानी है, उसके बाद आपको लैंग्वेज सिखाना है, तब आपका बच्चा कम्युनिकेट कर पाएगा। ठीक है, तो देखा दोस्तों आप लोगों ने कैसे आवाज़ लेके आनी है, कौन सी थेरेपी करनी होती है। तो ये थेरेपी आप घर पर कीजिए। और हाँ, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि ये बात नहीं सुननी है कि आपके नाना जी या दादाजी चार साल में, पाँच साल में, छः साल में बोले थे, इस तरीके से नहीं चलेगा, आपको थेरेपी करानी ही पड़ेगी। जो दादाजी नाना जी जो देर में बोले हैं, पाँच साल में, छः साल में जो बोले हैं, हमें क्या पता था कि उनकी अंडरस्टैंडिंग कैसी है, क्या पता उनकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, बस वोकल कॉर्ड बाद में खुली हो, इस वजह से आ, उन्होंने लेट बोलना स्टार्ट किया है। लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं है ना, हम हम क्या करेंगे, हमारा बच्चा autistic है तो हमारे बच्चे का क्या है, ध्यान देना पड़ेगा कि उसकी स्पीच पहले ही करानी पड़ेगी। earlyintervention इसमें मेन पॉइंट होता है। earlyintervention मतलब पाँच साल से पहले पहले अगर आपने थेरेपी करा दी तो उसका असर बहुत जल्दी होगा, अगर आपने लेट कर दिया तो बहुत टाइम लग जाएगा स्पीच आते आते। तो आप देर मत करिए, जल्दी से speechTherapy ले जाइए और अपने बच्चे की स्पीच लेके आइए, जो बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी, तो आज का video मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। तो मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय।